नमस्कार, बहुत स्वागत आपका। आप देख रहे हैं The News आपके साथ मैं सृष्टि मिश्रा। बहुत बड़ी खबर कर्नाटक से। यहां पर देखिए hd kumaraswamy JDS प्रमुख, उन्होंने टीवी चैनल्स में ये कहा है कि जनता आप BJP और JDS को साथ देखना चाहती है। बहुत बड़े संकेत हैं। NDA की बैठक 18 जुलाई को होने वाली है और देखिए दर्शकों, 18 जुलाई से पहले ये तमाम इशारे ये बात की ओर इशारा कर रहे हैं और ये तमाम बातें इस बात को दिखा रहे हैं कि कहीं ना कहीं hd kumaraswamy पूरे खुले दिल से भारतीय जनता पार्टी में जाने वाले हैं, भारतीय जनता पार्टी के साथ अलायंस बनाने वाले हैं और इसी वजह से वो जल्द ही बैठकों के दौर में वो शामिल होंगे। और आपको बता दें, अभी ये खबर सामने आई है कि इस संबंध में BJP से बातचीत करने के लिए सीटों के बंटवारे को लेकर, तमाम रोड मैप्स को लेकर, चुनाव को लेकर, चुनाव की तैयारी को लेकर वहां पर ये राजधानी दिल्ली में कूच करने वाले हैं। Amit Shah से मिलेंगे और बीते दिन भी Amit Shah से मिल चुके थे और बीते दिनों यह खबरें सामने आ रही थी कि उन्होंने मुलाकात की है। अब देखिए यहां पर दर्शक बात यह समझने वाली है कि इसी वजह से hd kumaraswamy ने जमकर हमला बोला Congress पार्टी पर। अभी उन्होंने पूरा मोर्चा खोला हुआ है और देखिए उन्होंने साफ तौर पर यह कहा है टीवी चैनल्स के माध्यम से कि देखिए जनता अब चाह रही है कि भारतीय जनता पार्टी और JDS का अलायंस हो। JDS पुरानी टीम है और कर्नाटक में बहुत जबरदस्त पकड़ है, भले छोटी दल है लेकिन छोटे दल होने के बाद भी JDS ने अगर हामी भरी है तो कुछ सीटों पर JDS का जो वोट शेयर है 30 से 40% कर्नाटक की जनता में उसका दबाव है JDS पार्टी का। अब JDS के उस दबाव के कारण BJP का वोट कैडर बढ़ेगा, BJP का वोट शेयर बढ़ेगा कर्नाटक के अंदर और इससे खामियाजा Congress पार्टी को भुगतना पड़ेगा। Congress पार्टी अभी सत्ता में है, अब सत्ता में होने के बावजूद दो दल अलायंस करेंगे, दो दल मिल जाएंगे भारतीय जनता पार्टी JDS, तो Congress को थोड़ी ज्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। बात साफ है और यहां पर ग्राफ साफ है। ग्राफ इस बात की संकेत दे रहे हैं कि आने वाले लोकसभा चुनाव में इसका बहुत बड़ा असर होगा। और देखिए हर जगह अगर आपने देखा होगा, नोटिस किया होगा, हर राज्य में BJP अलायंस कैडर मजबूत हो रही है। 18 जुलाई को भारतीय जनता पार्टी के साथ जितनी भी पार्टी गठबंधन कर रही है NDA अलायंस, उसकी बैठक होने वाली है। इधर बिहार में लोजपा ने समर्थन दे दिया है। इसके साथ op rajbhar का बयान सामने आ गया है कि नेतृत्व में, प्रधानमंत्री के नेतृत्व में अच्छा काम हो रहा है और 24 में वही जीतेंगे। ये इशारा है कि op rajbhar सुभाषपा के प्रमुख लगातार हमले भी बोलते रहे हैं, लेकिन अब उनको 24 के चुनाव के पहले जो डगमगा रही पार्टियां हैं, जो डगमगा रहा गठबंधन है, उससे साफ उनको जाहिर सी बात ये समझ में आ रही है कि इनका कुछ नहीं होने वाला। देखिए बयान भी वैसे ही दिया उन्होंने कि गठबंधन का कुछ नहीं होने वाला है, ये काम ये लोग नहीं करते हैं, काम BJP कर रही है और ये बात माननी पड़ेगी। उनका मार्गदर्शन अच्छा है, मार्गदर्शन अच्छा है PM Modi का और इसी वजह से BJP इस बार फिर से जीतेगी। ये बात संकेत यही दे रहे हैं कि यहां पर op rajbhar ने भी हरी झंडी दिखा दी NDA गठबंधन को।
अब इस गठबंधन में hd kumaraswamy का बहुत बड़ा रोल होगा कर्नाटक के भीतर। आपको मैं ये भी बता दूं, उन्होंने साफ तौर पर कह दिया, लोगों में यह भावना है कि JDS को भाजपा के साथ गठबंधन करना चाहिए। और ये भी उन्होंने कहा कि हम पार्टी के भीतर इस बात की चर्चा करेंगे। JDS के तमाम जितने भी लोग हैं, जितने सदस्य हैं, कार्यकर्ता हैं, उससे hd kumaraswamy ये सलाह मशवरा करेंगे। और उन्होंने कहा है कि BJP के साथ हमारा खुला है। बताया जा रहा है कि विधानसभा चुनाव के बाद उन्होंने नई दिल्ली में केंद्रीय गृह मंत्री Amit Shah से मुलाकात की थी और अब 18 जुलाई को जो नई दिल्ली में NDA सहयोगियों की बैठक आयोजित करने वाली है, उसमें अटकलें तेज है, कुमारस्वामी आपको जरूर नजर आएंगे, शाह से मुलाकात करने वाले हैं, ताकि वो पुराने मैसूर में JDS के लिए 5-6 लोकसभा सीटों पर अपना दावा पेश कर सके। देखिए, पुराने मैसूर में JDS 5 से 6 लोकसभा सीट पर अपना दावा ठोकने वाली है और इसी तमाम चर्चा को लेकर अभी दिल्ली आएंगे और दिल्ली में जो बैठक है NDA की, उसमें जरूर आपको दिखाई देंगे hd kumaraswamy. देखिए, बहुत बड़ा हमला अभी Congress पर अटैकिंग मोड में है और कैश फॉर ट्रांसफर जो स्कैम हुआ या फिर जो घोटाला हुआ, जो कह लीजिए तमाम फर्जीवाड़े हुए हैं कर्नाटक के अंदर, जो इन्होंने साफ तौर पर कह दिया कि कर्नाटक में जो मुख्यमंत्री का विभाग है वो केवल रिश्तेदारों और करीबियों के लिए खुला है। मुख्यमंत्री के आवास पर करीबी और रिश्तेदारों का पहरा है और रिश्तेदारों का दरबार है, ये तक कह दिया hd kumaraswamy ने। यानी कि यहां पर siddaramaiah पर अटैकिंग मोड में थे और यहां पर यह भी बता दिया, मेरे पास पेन ड्राइव है, कितने दर में वहां पर अधिकारियों की पोस्टिंग की जा रही है। और यह भी कहा था कि एक ट्रांसफर में तो 10 करोड़ रुपए घूस लिए गए हैं अधिकारियों से। ये जरा सोचिए, कर्नाटक Congress का चेहरा जो hd kumaraswamy ने सबके सामने रखा और बोला कि मेरे पास ये पेन ड्राइव है, मेरे पास ये कागज है, समय आने पर मैं इसको सार्वजनिक करूंगा। यानी कि चुनाव आने से पहले Congress की पोल पट्टी खोलने के लिए hd kumaraswamy जो BJP में जाने वाले हैं वो इसकी पोल पट्टी खोलेंगे और यहां पर कांग-, कर्नाटक Congress की बखिया भी उधेड़ते नजर आए। अब देखिए, यहां पर यह कह रहे हैं, ये भी इशारा दे दिया कि लोग तमाम बातें कर रहे हैं, BJP के साथ जाना चाहिए, इसी वजह से हमने ये निर्णय ले लिया है। और अब लैंड फॉर कैश मामले में उन्होंने बताया कि ट्रांसफर कितने दरों में हो रही है उसका भी चिट्ठा मेरे पास है, उसका भी विवरण मेरे पास है और मेरे पास एक अधिकारी ने इसकी पुष्टि की थी और एक अधिकारी के माध्यम से मुझे इसका पता चला था। उन्होंने कहा कि एक नौकरशाह ने मुझे ये संकेत दिए, मुझे इसके बारे में जानकारी दी। तो देखिए, तमाम बातों पर hd kumaraswamy अपना दावा ठोक रहे हैं, कर्नाटक Congress की पोल पट्टी खोल रहे हैं और इसी वजह से लोकसभा चुनाव से पहले ये BJP के लिए खुशी की बात हो सकती है क्योंकि अलायंस मजबूत हो रहा है। अब मैं आपको बता दूं किस तरीके से यहां पर कर्नाटक में सीटों का बंटवारा होगा।
इधर चिराग पासवान सामने आ गए, लोजपा, सुभाषपा, इसके साथ NDA से तमाम लोग जो है वो जुड़ना चाह रहे हैं, क्योंकि इसलिए क्योंकि Narendra Modi का नेतृत्व अभी ऐसा लग रहा है कि 24 में एक बार फिर से माहौल बनाएगा और इसी वजह से 24 की चुनाव की तैयारी पहले ही दिखाई दे रही है। तमाम गठबंधन अब फेल हो गया है। गठबंधन की बैठक के बाद ही सबसे ज्यादा गठबंधन को डेंट पड़ा लालू के बयान से। उसके बाद देखिए सब अलग-अलग हिस्से में बट गए। mamata banerjee पश्चिम बंगाल पंचायत चुनाव में बेनकाब हुई, Congress पार्टी पर वामपंथी पर निशाना साधा, तो कहां का गठबंधन। इसके साथ ही आपको बता दें, mamata banerjee ने कहा कि तुम मुझे गाली दो मैं तुम्हारी पूजा करूं। ममता खुद आई थी लालू के पास, आपने देखा होगा उन्होंने नीतीश के पैर छुए और ममता जिस तरीके से रिएक्ट वहां कर रही थी, BJP को हराने के लिए हम सब तेज हैं, ऐसा नहीं दिखाई दे रहा है गठबंधन में। और अब Congress पार्टी के नेतृत्व में तमाम पार्टियां चुनाव नहीं लड़ना चाहती है, तमाम पार्टियों का चुनाव का एजेंडा अलग-अलग है और इसी वजह से कुमार स्वामी का यह संकेत ये दिखा रहा है कि कुछ बड़ा कर्नाटक के अंदर होने वाला है और इससे तमाम डेंट और ये भाजपा को तो नहीं लेकिन कर्नाटक Congress को पड़ेगा, क्योंकि कर्नाटक Congress पांच अपने चुनावी वादों में भी फेल हो रही है, पांच चुनावी वादों में फेल। इसके साथ अभी कैश फॉर ट्रांसफर हिस्से में जो पकड़ी गई है कर्नाटक Congress, उसका भी बहुत बड़ा असर देखने को मिल रहा है, क्योंकि जनता पहले से नाराज है। जनता नाराज है, आपने वादा कर दिया मुफ्त अनाज नहीं दिया, वादा कर दिया बसों में फ्री तो कर दिया लेकिन सुविधा नहीं दी, वादा कर दिया गृह लक्ष्मी योजना फेल हो गई, वादा कर दिया वहां पर बिजली के दर में अभी भी महंगाई है, अभी भी बिजली के दर जो है वो ज्यादा बढ़कर आ रहे हैं। तो देखिए ये कुमार स्वामी का जो कहा है, जो दावा किया है, इसी वजह से शायद BJP है वो अब तक सीटों का डिक्लेयर असेंबली में नहीं कर रही है। मतलब किस तरीके से ऑपोजिशन का चेहरा कौन होगा ये अभी डिक्लेयर नहीं कर रही है। देखने वाली बात होगी, अभी परसों उनकी बैठक होने वाली है नई दिल्ली में, कल के बाद नई दिल्ली में NDA अलायंस की बैठक होगी। hd kumaraswamy मौजूद रहते हैं या नहीं, इसका भी अपडेट हम आपको देंगे, तो बने रहिए, इंतजार कीजिए और जो भी आपकी राय इस बारे में जरूर रखिए। बहुत शुक्रिया।